Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने staffing चैप्टर जो कि हमारे Business Studies में है उसमें आज एक टॉपिक करने वाले हैं जो कि cbse में इतना ज़्यादा एक्सप्लेनेशन में नहीं गिवन था लेकिन अदर बोर्ड में गिवन था। तो देव ने मेरे से शेयर किया कि मैम इस पर प्लीज़ एक वीडियो बना दो। तो आज हम human resource management के बारे में पढ़ेंगे गाइस। तो सबसे पहले इसके मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। देखो human resource management होता क्या है। बिजनेस में हमें चलाने के लिए काफ़ी सारे रिसोर्सेज की नीड होती है। जैसे आपको पैसा चाहिए, आपको ज़मीन चाहिए, आपको मशीन चाहिए, मशीन चाहिए। तो ये सारे जो रिसोर्सेज हैं ये तो हमें चाहिए, लेकिन इनको चलाने के लिए एक लिविंग रिसोर्स भी तो चाहिए, दैट इज ह्यूमन। अगर आदमी नहीं होंगे, लोग नहीं होंगे, तो ये सारी चीज़ें किसी काम की नहीं है। तो ह्यूमन एक रिसोर्स है जो हमें बिजनेस में चाहिए चाहिए, और वो भी अच्छा वाला एफिशिएंट रिसोर्स, ठीक है, जो काम करा सके या काम कर सके। तो उनको मैनेज करके चलना बिजनेस में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिजनेस में हमें पता है कि हमारा एक गोल होता है और वहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं, तो सबको एक दिशा में लेके चलना आसान नहीं है, राइट। तो इन सबको मैनेज करके चलना बहुत ज़रूरी है। इसलिए एक डिपार्टमेंट होता है बिजनेस में, बिजनेस में नहीं, किसी भी बिजनेस, किसी भी कंपनी, कहीं पर भी जहाँ पे बहुत सारे लोग काम करते हैं वहाँ पे उन्हें मैनेज करने के लिए एक डिपार्टमेंट होता है जिसका नाम होता है human resource management department. HRD department भी बोलते हैं, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट भी उसे शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है। तो ये आज की नीड है। लेकिन इसकी शुरुआत कैसे हुई थी? आज आप कहीं पर भी इंटरव्यू देने जाओगे ना गाइस, तो आपको सबसे पहले जो इंटरव्यू देना होता है दैट इज एचआर को। एचआर बोलते हैं हम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर को, ठीक है। वही आपको सिलेक्ट करता है कि आप कंपनी के लायक हो या नहीं हो। तो हमें आज के समय पर पता चल चुका है कि ये नीड है, लेकिन इसके शुरुआत कैसे हुई? तो सबसे पहले लेबर वेलफेयर स्टेज। ये स्टेज क्या थी कि जब लोग स्मॉल स्केल पर काम करते थे, छोटे स्केल पर काम करते थे, लेकिन फिर भी एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में किसी बात को लेकर नहीं बनती थी, तकरार चलती थी। तो उस तकरार को दूर तो करना पड़ता है ना। जैसे गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड के बीच में अगर कोई तकरार आ जाती है तो उसे दूर करने के लिए कोई ना कोई मीडिएटर आता है। उसी तरीके से यहाँ पर लेबर वेलफेयर ऑफिसर आया, जिन्होंने इनकी इस तकरार को दूर कराया और इनके बीच कम्युनिकेशन मेंटेन कराया। तो वो रोल किसने परफॉर्म किया? लेबर वेलफेयर ने, जिसने बेसिकली कम्युनिकेशन को ठीक किया एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर के बीच के। अब समय बदला, अब बिजनेस थोड़े बड़े स्केल पर होने चले, फैक्ट्रीज वगैरह होने लगी जहाँ पे काफ़ी एम्प्लॉयज काम करते थे। तो वहां पर हमने पर्सोनल ऑफिसर रखा। पर्सोनल ऑफिसर ना सिर्फ ये वाला काम करेगा बल्कि एम्प्लॉयज को रिक्रूट भी करेगा, उन्हें सेलेक्ट भी करेगा। यानी कि उसका काम था पर्सोनल, यानी कि एम्प्लॉयज को मैनेज करके चलना।
एम्प्लॉयज़ को मैनेज करके चलना, यानी कि बिजनेस के लिए जब बिजनेस को नीड होती है एम्प्लॉयज़ की तो वो ढूंढ के लाएगा, उनको काम दिलाएगा और उनको मैनेज करके चलेगा कि वो सही तरीके से काम करे। किसका काम बना? पर्सोनल ऑफिसर का। कब बना? जब थोड़े से बिजनेस लार्ज स्केल पर होने लगे। अब और समय बदला, फिर आई हमारी HRM stage, that is called human resource management stage. ये स्टेज आज के समय को आप कह सकते हो जो चल रही है। आज के समय पर जो मैनेजर होता है एचआरएम का, उसकी बहुत सारी ड्यूटी है। वो सिर्फ ना बंदे को सेलेक्ट करता है, उसके अलावा उसे ट्रेनिंग भी देगा, उसके परफॉर्मेंस को भी अप्रेज करेगा कि मतलब कैलकुलेट करेगा, इवेल्युएट करेगा कि वो बंदा काम सही से कर रहा है नहीं कर रहा, उसके हर एक ड्यूटीज़ कैलकुलेट करेगा कि क्या करवा सकते हैं हम इससे। सारा बहुत सारा काम है, तो वो सारा काम हम कहाँ देखते हैं? एचआरएम स्टेज में, यानी कि आज के टाइम पे इसके रोल को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया, इसको बहुत सारी ड्यूटी दे दी गई किसे? Human resource management के मैनेजर को। तो वो स्टेज हमारी एचआरएम स्टेज है। ये सिर्फ एम्प्लॉयज़ को रखता ही नहीं बल्कि उनकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट भी करता है, उनको पेंशन प्लान से लेके हर एक चीज़ कैलकुलेट करता है, टाइम के साथ साथ क्या कंपेंसेशन सैलरी चेंज हो, चेंज हो रही है उसका भी ध्यान रखता है, उनको ट्रेनिंग दिलाता है, उनकी ड्यूटी Responsibility से लेके हर एक मैनेज करना किसका काम था? एचआरएम स्टेज का। ठीक है, एचआरएम स्टेज बोले तो एचआर मैनेजर का। अब यहाँ पर हम उन ड्यूटी एंड एक्टिविटीज़ को ही बात करेंगे गाइस कि क्या-क्या ड्यूटी हमारी बनती है एचआरएम यानी कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर की। तो सबसे पहला हमने देखा रिक्रूटमेंट स्टेज। रिक्रूटमेंट यानी कि बंदों को बुलाना बिजनेस में, लेकिन रिक्रूटमेंट एटसेट्रा का मतलब क्या हुआ, इसमें उसका सिलेक्शन भी आएगा, उसका मेडिकल एग्जामिनेशन भी होता है, तब उस बंदे को रखा जाता है। तो सारा काम किसका है? एचआर का, यानी कि इस बंदे का। तो रिक्रूटमेंट का काम भी किया इसने। Providing expert services, expert services में वो क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है? वो बिजनेस के लिए काफ़ी सारी एक्सपर्ट सर्विसेज तैयार कर रहा है कि भाई किस तरीके से उनको ट्रेनिंग देनी है, किस तरीके से उस एम्प्लॉय के लिए डेवलपमेंट प्रोग्राम लाना है, किस तरीके से हमें एम्प्लॉयज़ को ड्यूटीज़ एंड Responsibility अलॉट करनी है, that is the expert services. तो ये काम वो कर रहा था। Third, developing compensation and incentive plan. समय के साथ साथ गाइज इंसेंटिव और कंपेंसेशन बोले तो सैलरी, कमीशन, बोनस चेंज होता है, ये उन प्लान्स को डेवलप करता है, टॉप मैनेजमेंट के साथ शेयर करता है ताकि बिजनेस समय के साथ बढ़ सके, तो उन सारी चीज़ों को अडॉप्ट करवाता है। Fourth, handling grievances and complaint. Grievances बोले तो दुख, किसके दुख? एम्प्लॉयज़ के दुख को, यानी कि उनकी प्रॉब्लम्स को ये हैंडल करता है, उनकी कंप्लेंट्स देखता है कि क्या कंप्लेंट्स है और उसे सॉर्ट आउट करता है, देख के यानी कि सुन के अनसुना नहीं करता, उनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है। जैसे कोई एम्प्लॉय आ गया, बोलता है मेरी तो सैलरी बड़ी कम है ये वो, तो उसे वो समझाता है कि आपका ये टाइम पीरियड चल रहा है, इंटर्नशिप है या अभी आपका ट्रेनिंग पीरियड है, उसके बाद इतना परसेंट बढ़ेगा या इतना होगा, तो उन सब चीज़ों को हैंडल करना।
उसके बाद defending the company in a law suits, इसका मतलब कंपनी, देखो कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग बहुत सारी चीज़ें जो कंपनी को अपनानी होती है लॉ के साथ, जैसे कि उसे वर्कमैन कंपेंसेशन एक्ट हो गया, आपका लेबर लॉ हो गया, बहुत सारी चीज़ें कंपनी में अपनानी होती है। जैसे कि आपको अपनी लेबर को कितनी मिनिमम सैलरी देनी होती है, मिनिमम वेज एक्ट, ये सारे अप्लाई होते हैं। तो वो कौन हैंडल करता है? एचआरएम। उसको इसकी नॉलेज होनी चाहिए कि बिजनेस में कौन सा लॉ अप्लाई हो रहा है और वो अप्लाई हो, अदरवाइज क्या होगा, गवर्नमेंट केस कर देगी कि आप अपने एम्प्लॉयज़ को सही तरीके से सैलरी नहीं दे रहे, कंपेंसेशन नहीं दे रहे, सही तरीके से सैलरी नहीं बना रहे। तो उन सारे लॉज को कौन अपनाता है बिजनेस में, कौन अप्लाई करता है, तो एचआरएम। उसके बाद providing for social security and welfare of employees, इसमें उनका पेंशन प्लान लेके आना, उनके लिए जॉब सिक्योरिटी के लिए कुछ करना, ये ग्रेचुटी, बहुत सारी टर्म्स है गाइस जो हम एम्प्लॉयज़ के लिए करते हैं, प्रोविडेंट फंड है, ये सारे सब कुछ मैनेज कौन करता है, एचआर, ठीक है। तो ये सारी ड्यूटीज़ एंड एक्टिविटीज़ बनती है हमारी एचआर मैनेजर की, जो कि उसको निभानी पड़ती है। तो ये human resource management staffing का मतलब staffing जो है वो एक बहुत छोटी सी टर्म है जिसमें हमने लोगों को रख दिया, लेकिन human resource management एक वाइडर टर्म है जिसमें staffing एक उसका स्टेप है, लेकिन human resource management में बहुत सारे काम किए जाते हैं। तो ह्यूमन रिसोर्स एक वाइडर टर्म है और staffing उसका जस्ट एक पार्ट है कि किसी बंदे को नौकरी पर रख देना। तो नौकरी पर रखने के साथ साथ उसको ट्रेनिंग भी दिलाई जाती है, उसकी कंपेंसेशन, सारा काम जो होता है हमारा, उसका पेंशन का डिसाइड करना, सारी चीज़ें एचआर मैनेजर की है, लॉ को देखना, सब चीज़ें। तो staffing जो है एचआरएम का जस्ट एक क्या है, पार्ट है। तो आई होप गाइस आपको ये समझ आया होगा, और अगर समझ आया तो ऐसे नहीं जाना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो और अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.